नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जैसा कि हम आपको बता दें कि बजट सत्र 2023-24 का जो है कि ये सेशन चल रहा है, जिसका प्रारंभ आज हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है कि प्रारंभ किया गया है। जैसा कि हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कहा गया है कि हर तबके को ध्यान में रखते हुए, हर कर्मचारियों को ध्यान में रखते हुए ये बजट जो है कि पेश किया जाएगा। जैसा कि हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहा गया है कि इस सरकारी कर्मचारी हो या मानदेय कर्मी हो, सबको जो है कि इस बजट में जो है कि ध्यान रखा गया है और ध्यान रखकर इस बजट को पेश किया जाएगा। जैसा कि हम आपको बता दें कि बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी जी के द्वारा भी जो है कि आंगनबाड़ी बहनों को जो है कि आश्वासन दिया गया है कि इस बजट सत्र में आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय में जो है कि इजाफा किया जाएगा। तो उम्मीद है कि आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय जो है कि एक सम्मानजनक मानदेय होगा, जो कि पंद्रह से अट्ठारह हज़ार रुपये तक जो है कि आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय जो है कि वृद्धि करके एक सम्मानजनक मानदेय कर दिया जाएगा। उसके साथ ही साथ हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी कर्मियों को जो रिटायरमेंट की बात है, उसमें जो है कि एक डेढ़ लाख रुपए जो है कि रिटायरमेंट पे देने की भी बात जो है कि कही जा रही थी बाल विकास मंत्री जी के द्वारा, और इनके कुछ पेंशन भी लागू करने की बात वो कही थी। तो इस तरह के जो है कि बड़े बड़े जो है कि छः सूत्रीय मांगों को लेकर जो है कि आश्वासन आंगनबाड़ी बहनों को मिला था जो है कि बाल विकास मंत्री जी के द्वारा। तो इस बजट में जो है कि ये आंगनबाड़ी बहनों की छः सूत्री मांगों को पूरा करने की बात कही गई थी बाल विकास मंत्री जी के द्वारा। तो ये बजट जो है कि एक फरवरी 2023 को जो है कि पेश होगा, उसमें आंगनबाड़ी बहनों को एक बड़ी खुशखबरी मिल सकती है कि मानदेय में वृद्धि हो सकती है, उनके पेंशन लागू हो सकते हैं और जो है कि रिटायरमेंट पे जो है कि कुछ धनराशि उनको दिया जाएगा। इसको लेकर जो है कि एक घोषणाएँ हो सकती है। तो आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक बहुत बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ सकती है। दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में ये जो है कि मिल सकती है।